Electricity ये चैप्टर हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया था, इस पर तीन वीडियो में बना चुका हूँ ऑलरेडी। एक मैंने बनाया था कि why only conductors can conduct electricity, second बनाया था मैंने कि what is Electric Current, और थर्ड मैंने बनाया था what is Electric Potential and potential difference. ठीक है, अब आज हम लोग डिस्कस करेंगे Ohm's law. ठीक है, तो वीडियो बिल्कुल लास्ट तक देखना, पूरा बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि Ohm's law क्या है, किस पर डिपेंड कर, सारी चीज़ क्लियर हो जाएंगी, बिल्कुल लास्ट तक देखना है सबको। तो देखते हैं कि अच्छा, एक बार भी अगर तुम्हें कोई सेल परचेज करना होता है, ठीक है, जैसे रिमोट का सेल परचेज करना है या वॉल क्लॉक का परचेज करना है, तो शॉप की शॉप पे जाते हो तो क्या बोलते हो शॉपकीपर भैया से, भैया मुझे सेल दे दो, मुझे वो रिमोट वाला सेल दे दो, ठीक है, ऐसे बोलते हो, या रिमोट वाला सेल या वॉच वाला सेल चाहिए। किसी को पता नहीं होता कि क्या कितने वोल्ट का क्या, कुछ नहीं पता होता है। जबकि हर एक सेल के साथ में लिखा होता है 1.5 वोल्ट, 3 वोल्ट, 9 वोल्ट, सब कुछ लिखा होता है। मतलब जो हमारी बैटरीज होती है उनमें उनका अपना एक वोल्टेज होता है। 1.5 वोल्ट की बैटरी हो सकती है, 3 का हो सकता है, 9 वोल्ट का हो सकता है, 12 वोल्ट का हो सकता है, 36 वोल्ट का हो सकता है। ये सब बैटरी के वोल्टेज हैं, ठीक है। तो जब भी हम मार्केट में जाते हैं तो अगर डायरेक्ट इतने वोल्टेज का बोलेंगे तब लेकिन पता ही नहीं होता है कि जो रिमोट में यूज़ करते हैं वो कितने वोल्ट के लिए वोल्ट का सेल होता है या कहाँ पे कौन सा कितने वोल्ट का होता है। तो जैसे चलो मान के चलते हैं कोई एक बैटरी है जो 12 वोल्ट की है, तो इस 12 वोल्ट का मतलब क्या है? 12 वोल्ट का ये मतलब है कि बैटरी में जो एक पॉजिटिव टर्मिनल होता है और जो नेगेटिव टर्मिनल होता है, पॉजिटिव और नेगेटिव, पॉजिटिव का कुछ पोटेंशियल होगा इस पॉइंट का और इस पॉइंट का कुछ पोटेंशियल होगा। तो अगर ये बैटरी 12 वोल्ट की है तो इसका ये मतलब है इसके पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों टर्मिनल का पोटेंशियल डिफरेंस 12 वोल्ट है। हो सकता है ये वाला प्लस एट वोल्ट का हो और सेकेंड वाला माइनस फोर वोल्ट का हो। तो, तो दोनों का डिफरेंस कितना आ गया, इस पॉइंट का पोटेंशियल कितना है प्लस एट वोल्ट और इस पॉइंट का पोटेंशियल कितना है माइनस फोर वोल्ट। दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस कितना आएगा? अब बहुत लोग की मैथ्स बहुत अच्छी होगी तो वो लोग बोलेंगे सर वो फोर वोल्ट, लेकिन देखो जरा यहाँ कितना आ रहा है इन दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस, ये कितना आ रहा है 12। तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना आ गया दोनों इलेक्ट्रोड्स का, 12 वोल्ट आ गया। तो बैटरी जितने वोल्ट की होती है उसके पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल डिफरेंस उतना वोल्ट होता है। मतलब वो जो वोल्ट हो, जो वोल्टेज होता है बैटरी का, वो उसके दोनों इलेक्ट्रोड्स का पोटेंशियल डिफरेंस होता है। अब देखते हैं, आते हैं Ohm's law पे। तो उसके लिए एक एक्सपेरिमेंट जो हो सकता है तो उन्होंने ऑब्जर्व नहीं किया हो, बट उसको I am sure कि तुम लोग उसे बता सकते हो कि क्या होगा उसका इफेक्ट जो मैं डिस्कस करने वाला हूं अभी। जैसे एक बल्ब है, ठीक है, उस बल्ब के साथ में एक कनेक्टेड है 3 वोल्ट की बैटरी कनेक्टेड है, 3 वोल्ट की बैटरी, तो बल्ब का ब्राइटनेस कुछ होगा। अब इस 3 वोल्ट की बैटरी को रिप्लेस कर दो 6 वोल्ट की बैटरी से, क्या लगता है ब्राइटनेस इंक्रीज होगा डिक्रीज? ब्राइटनेस इंक्रीज होगा क्योंकि ज़्यादा बैटरी लगा दी हम लोगों ने। अगर इसी को रिप्लेस कर दें अब 9 वोल्ट की बैटरी से तो ब्राइटनेस और हो जाएगा। लेकिन इसी का ध्यान रखना है, ये वोल्टेज, अ, इसका जो अपना लिमिट है उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, अदरवाइज, अ, बल्ब भी फ्यूज हो सकता है। तो जब 3 वोल्ट का था ब्राइटनेस कम, 6 वोल्ट का ब्राइटनेस इंक्रीज, 9 वोल्ट पे और हो गया। इसका ये मतलब है कि जब 3 वोल्ट था तो कम करंट फ्लो कर रहा था इस इलेक्ट्रिकल सर्किट में, 6 वोल्ट पे और ज़्यादा करंट हो गया, 9 वोल्ट पे और ज़्यादा करंट हो गया। एग्जाम्पल लेते हैं कि सपोज 3 वोल्ट के टाइम पे 1 एम्पियर करंट था, जब 6 वोल्ट की बैटरी आई तो करंट हो गया 2 एम्पियर, और जब 9 वोल्ट की बैटरी आई तो करंट कितना हो गया 3 एम्पियर। तो यहाँ से क्या कंक्लूजन निकल रहा है कि जब वोल्टेज को 3 से 6 किया मतलब डबल किया तो करंट भी क्या हो गया डबल। जब वोल्टेज को 3 से 9 किया तो करंट भी कितना हो गया 1 से 3 हो गया, मतलब ट्रिपल हो गया ये भी। जब वोल्टेज ट्रिपल तो करंट ट्रिपल। तो ओम्स ने यही बताया था कि किसी भी इलेक्ट्रिकल सर्किट में जितना ज़्यादा voltage means potential difference provide करेंगे उतना ज़्यादा क्या होगा करंट। सिंपल सी बात है, जितना ज़्यादा वोल्टेज मतलब जितने ज़्यादा पावर की बैटरी उतना ज़्यादा क्या मिलेगा करंट मिलेगा। यही ओम्स का मेन स्टेटमेंट था, मेन, अ, इनका यही था कि जितना ज़्यादा वोल्टेज उतना ज़्यादा करंट। ठीक है, तो इनका अगर स्टेटमेंट देखें तो स्टेटमेंट क्या था इनका देख लेते हैं। According to Ohm's law, amount of current flowing through a conductor is always is always directly proportional, proportional to the potential difference, is directly proportional to the potential difference difference across the ends of the conductor, provided, provided temperature is constant, जरा देखते हैं कि जो एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट किया था अभी, क्या उसी का ये, अ, कंक्लूजन है, उसी के उसमें ये स्टेटमेंट है। क्या था उसमें कि जितना ज़्यादा वोल्टेज होगा उतना ज़्यादा करंट। यहाँ कि amount of current flowing through the, through a conductor is always directly proportional to the potential difference. वही बात यहाँ पर भी है, पोटेंशियल डिफरेंस मींस वोल्टेज जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा क्या होगा, करंट। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब है जितना ये ज़्यादा होगा उतना भी ज़्यादा होगा। लेकिन एक कंडीशन है यहाँ पर, क्या है, टेम्परेचर क्या होना चाहिए, कांस्टेंट। ये चीज़ तभी, अ, जब टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। तो के अकॉर्डिंग सिंपल सी बात है, जितने ज़्यादा वोल्टेज की बैटरी लगाएँगे उतना ज़्यादा करंट आएगा। तो अगर मैथमेटिकल इसका एक्सप्रेशन देखें तो इसमें क्या होता है कि voltage means potential difference V is directly proportional to I. फिर यहाँ पर एक कांस्टेंट आता है आर। कहीं पर भी फिजिक्स में कहीं भी जब ये डायरेक्ट प्रोपोर्शनल के साइन को रिप्लेस किया हमेशा एक कांस्टेंट आता है। यहाँ पर वी और आई पहले से ही है, आर न्यू टर्म आया है, ये यहाँ पे है एक कांस्टेंट, और आर को हम लोग बोलते हैं रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस क्या होता है ये हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। अभी यहाँ ये मान के चलना है कि ये कांस्टेंट है और वी और आई दोनों क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर एक ग्राफ करें तो वो ग्राफ कुछ इस टाइप से जाएगा, V and I. देखिए दोनों क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, इसलिए ग्राफ कैसा होगा, ये इनका ग्राफ जो होगा ये, ये स्ट्रेट लाइन जाएगा क्योंकि दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। और यहाँ पर रेजिस्टेंस किसके साथ है, रेजिस्टेंस करंट के साथ है। तो करंट वाली जो एक्सिस है वहाँ से जितना ज़्यादा एंगल बनेगा इसका मतलब यहाँ पर रेजिस्टेंस उतना ही ज़्यादा है, ठीक है। रेजिस्टेंस करंट के साथ है तो करंट वाली एक्सिस के साथ में जितना ज़्यादा एंगल बनेगा इस ग्राफ का उतना ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा। एक एग्जांपल ले लेते हैं यहाँ पर। सपोज यहाँ पर आई है इस एक्सिस पे, इस एक्सिस पे करंट है, और दो अलग-अलग मटेरियल का ग्राफ प्लॉट करते हैं, एक है मटेरियल ए, एक है मटेरियल बी। तो देख सकते हैं यहाँ पर करंट एक्सिस मीन्स यहाँ पर वाई एक्सिस किसका एंगल ज़्यादा है, ए का तो इतने एंगल है, मटेरियल बी का एंगल ज़्यादा है। मटेरियल बी का एंगल ज़्यादा है इसका मतलब इसका रेजिस्टेंस भी ज़्यादा है। तो करंट की एक्सिस से जितना ज़्यादा एंगल उतना ज़्यादा रेजिस्टेंस। तो यहाँ लिख सकते हैं कि resistance of B is more than resistance of A, ठीक है।
तो है ये हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो ओम्स के, Ohm's law जो था इसका यही था कि जितना ज़्यादा वो उतना ज़्यादा कम करेगा, दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे। और कंडीशन क्या है इसकी वैलिडिटी के लिए, टेम्परेचर होना चाहिए कांस्टेंट, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे हम लोग कि व्हाट इज रेजिस्टेंस, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है रेजिस्टेंस, ठीक है, इसलिए नेक्स्ट वीडियो बिल्कुल मिस मत करना। और जो लोग अभी, अ, न्यू हैं इस चैनल को देख रहे हैं वो इसको सब्सक्राइब कर लें और, अ, bell icon को प्रेस कर दें, जिससे कि आगे वाले जो वीडियो अपलोड करूंगा वो नोटिफिकेशन के थ्रू मिल जाएंगे सबको, ठीक है। ओके, थैंक यू।